आपका जो लीवर होता है वो आपकी बॉडी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है और इसके बॉडी में कई इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने होते हैं। और जब कभी भी लीवर में प्रॉब्लम आना शुरू हो जाती है तो उसकी वजह से बॉडी आपकी जो है वो कुछ सिम्टम्स देना शुरू कर देती है ताकि आप उसको समय रहकर उसको आप जो भी प्रॉब्लम आ रही है उसको दूर कर सकें। लीवर की से संबंधित एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम जो कि आजकल देखने को मिल रही है वो है लिवर सिरोसिस। हमारा खान पान, हमारी लाइफ स्टाइल, ख़ास तौर से जो लोग बहुत ज़्यादा अल्कोहल यूज़ कर रहे हैं, मोटापा जो है लोगों में बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है क्योंकि उनकी लाइफ स्टाइल में एक्सरसाइज, फिजिकल एक्टिविटी जो है वो काफ़ी कम हो गई है। इसके अलावा उनको जो फैटी लीवर की जो शिकायत है उसके बावजूद भी वो जब वो खान पान का ध्यान नहीं रखते हैं, हेपेटाइटिस की उनको शिकायत हो जाती है। इन सभी कारणों की वजह से अक्सर जो लीवर है, लीवर में स्कारिंग होना शुरू हो जाती है और धीरे धीरे लीवर जो होता है वो डैमेज होना शुरू हो जाता है, जिसको बोलते हैं लिवर सिरोसिस। लिवर सिरोसिस की आपको शिकायत हो जाती है और जब लिवर सिरोसिस हो जाता है उस कंडीशन में लीवर को कम्प्लीटली रिकवर करना बहुत ही मुश्किल भरा एक काम हो जाता है। और ऐसी कंडीशन जिसमें कि लीवर पूरी तरीके से काम करना बंद कर देता है, लीवर फेलियर की शिकायत हो जाती है, तो आपके जीवन की कल्पना भी करना बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि लीवर के बिना आपका जीना बहुत मुश्किल है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग खास तौर से बात करेंगे इसी लिवर सिरोसिस के बारे में कि आखिर लिवर सिरोसिस जो हो रहा है उसके ऐसे कौन से सिम्टम्स है, कौन से ऐसे लक्षण है जो कि देखने को मिलेंगे ताकि आप उसको समय रहते उसको पहचान सकें। क्योंकि एक बार अगर आपका लीवर जो है वो लीवर ख़राब हो गया तो उसको वापस रिकवर करना बहुत मुश्किल हो जाता है। मैं जोधपुर से Dr. Kuldeep Jangid, homeopathy consultant, एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूँ। दोस्तों, लीवर से संबंधित यदि कोई भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम आ रही है तो मैं आपको सजेशन दूंगा एक बार आप homoeopathy ज़रूर लें। आप चाहें तो अपना एलोपैथी ट्रीटमेंट भी आप इसके साथ साथ आप कंटिन्यू कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम बिना समय ख़राब के सीधे हम बात करते हैं कि आखिर जो ये लीवर है, यह लीवर अगर आपका ख़राब हो रहा है, डैमेज हो रहा है, खासतौर से अगर लिवर सिरोसिस की अगर आपको शिकायत आ रही है तो उसकी बॉडी में ऐसे कौन से सिम्टम्स है जो कि देखने को मिलेंगे। इनिशियल स्टेज अगर है तो इसमें ज़्यादा सिम्टम्स देखने को नहीं मिलते हैं, और लेकिन फिर भी कुछ सिम्टम्स हैं जिसकी मैं यहाँ पर बात करूँगा जो कि अगर आपको देखने को मिले तो आपको सावधान होने की ज़रूरत है। इसमें जो सबसे पहला सिम्टम है जो कि देखने को मिलता है वो तो अगर आपके डाइजेशन में प्रॉब्लम आ रही है, आपका पेट फूल जाता है, इसके अलावा आपको बहुत ज़्यादा थकान, बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस होती है, आपकी भूख जो होती है भूख मर गई है, भूख नहीं लगती है। इसके अलावा आपको लग रहा है कि आपको Jaundice की शिकायत हो रही है, आपकी त्वचा का रंग, आपकी आंखों का रंग जो है वो पीला पड़ रहा है, आपकी स्किन में आपको बहुत ज़्यादा इचिंग हो रही है, खुजली चलती है। इसके अलावा नौशिया, वॉमिटिंग यानी उल्टी जी दौरे की आपको शिकायत हो रही है और उसके अलावा आपका वेट लॉस हो रहा है। तो यह जो सारे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं तो आपको सावधान होने की ज़रूरत है। और ज़्यादा अगर प्रॉब्लम बढ़ती है, अगर लिवर सिरोसिस में अगर आपको ज़्यादा समस्याएं आना शुरू हो जाती है या जब केस आगे बढ़ जाता है उस कंडीशन में आपको पेट में पानी भरना शुरू हो जाता है जिसको बोलते हैं एसाइटिस, फ्लूइड का कलेक्शन होना शुरू हो जाता है और इस कंडीशन में आपको यह एक आपके लिए खतरे की घंटी हो सकती है। इसके अलावा आपकी स्किन पर, ख़ास तौर से आपके पेट पर, आपके चेस्ट पर, आपके आर्म्स पर, वहाँ पर बारीक बारीक ब्लड वेसल्स जो होती है वो देखने को मिलती है। इसके साथ साथ ही आपको कुछ कन्फ्यूजन की जो स्थिति होती है वो देखने को मिलना शुरू हो जाती है, आप मेंटल कन्फ्यूजन होना आपको शुरू हो जाता है। इसके अलावा ज़्यादा प्रॉब्लम होने पर आपको आ, आपको ब्लीडिंग हो सकती है, यानी नोज़ ब्लीड हो सकता है, आपको स्टूल के साथ खून आना शुरू हो जाता है, या फिर आपको वॉमिटिंग में आपको ब्लड आ सकता है। इस तरह की जो कंडीशन है वो भी आपको देखने को मिलती है, तो आपके लिए चिंता का विषय हो सकता है, यानी बीमारी जो है वो आप काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ गई है। इसके अलावा हथेलियों में आपकी रेडनेस रहना शुरू हो जाती है। इसके साथ साथ ही पुरुषों में उनको सेक्स की जो इच्छा होती है वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाती है, उनमें नपुंसकता की जो शिकायत है वो देखने को मिल मिल सकती है। महिलाओं में जो पीरियड्स होते हैं, पीरियड्स जो होते हैं वो आना बंद हो जाते हैं। यह सारे जो अगर सिम्टम्स या इसमें से मेजोरिटी ऑफ सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं तो इसमें आपको चिंता का विषय हो सकता है कि कहीं आपको लिवर सिरोसिस की प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है। अगर ऐसे सिम्टम्स या इसमें से मेजोरिटी ऑफ सिम्टम देखने को मिलें तो तुरंत आपको अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए। दोस्तों, यदि आपके साथ में भी लिवर सिरोसिस की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको मैं सजेशन दूंगा अपना एलोपैथी ट्रीटमेंट जो भी आप अपने गैस्ट्रो के अंडर में आप ले रहे हैं उसके साथ साथ में आप चाहें तो homoeopathy भी ले सकते हैं, जो इसमें आपको कुछ सपोर्ट कर सकता है, क्योंकि homoeopathy में लीवर से संबंधित प्रॉब्लम्स के लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन है जो कि देखने को मिलती है। प्रॉपर homoeopathic ट्रीटमेंट अगर आप लेना चाहते हैं तो आप चाहें तो मुझसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, मैंने अपना कॉन्टैक्ट डिटेल दे रखा है। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आज मैंने आपके साथ में जो भी जानकारी शेयर की है आपको ये पसंद आई है और आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। इसी तरह मेरे साथ जुड़े रहें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जैसे ही कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ सके। Thank you.